बीजेपी मुख्याले में आज भारतिय जनता पार्टी की बड़ी बैठक बैठक को सम्मूदित करेंगे पीएम मोदी जेपी नड़ा समेत तमाम नेता मौझूद किसानों का आज देश भर में रेल रोको अंदोलन अजे मिश्रा की बर्खास्तकी की मांग लखनाओं में धारा 144 लागू कानपुर्देहात में किया गया एतिहासिक राम लीला कायजन श्री राम लक्ष्वन के राजजबिशेग के साथ संपन कुआ कारिकम कलाकारों को किया गया सम्माने हर दोई में इस्पतालों में नहीं थम रहा अब विवस्ताओं का दौर मुबाइल टॉर्च की रोश्णी में किया जा रहा है लाज सोचल मीडिया पर वीडियो हुआ वारल नमस्कार स्वागत आपका निउस वोल इंडिया में आपके साथ मैं हूँ पारुल ज्यागी गुजरात की हीरा नगरी सूरत में सुमवार की सुभा हाथसे की खबर लेकर आई और सुमवार की सुभा सुभा सूरत के कडोद्रा इलाके के वरेली स्थ एक पैकेजिंग यूनिट में आग लग गई इस घटना में तो मजदूरों की जान चली गई है आपको बता दें कि प्रसाशन का दावा है कि 125 लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है फार ब्रिगेट की गारिया मौके पर आग बचाने की कोशिश पर जुटी हुई है जानकारी के मताविक सूरत के कडोद्रा इलाके के वरेली स्थ एक पैकेजिंग यूनिट में सब कुछ सामाने चल रहा था और जैसे ही मजदूर पांचवी मंजिर पर काम कर रहे थे इसी बीच अचानक वहाँ पर आग लग गई और आग की लप्ते उठते देख मजदूर भेभीत हो गए मजदूर इसकदर डरे की मारे डर के मारे वो अपनी जान बचाने के लिए पांचवी मंजिर से छलांग लगाने लगे इस घटा में एक मजदूर की मौत हो गई है पार केजिंग यूनिट से रेस्क्यू किया जा चुका है तो तस्वीरे देख रहे हैं जहां पर सूरत में पैकेजिंग यूनिट में भीशन आख लग गई हाला कि आख के स्वचह से लगी अभी इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है लेकिन दो मजदूरों की जान चली गई है जबकि 125 से ज़्यादा मजदूरों को वहां से निकाल दिया गया है लेकिन लगातार पार ब्रिगेट की गाड़िया महाँ पर मौजूद हैं और आख पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है AIM, AIM प्रमोग असुददीन OVC ने बड़ा बयान दिया है OVC ने कहा कि मुसलिम यादव कॉम्बिनेशन से BJP को हराया नहीं जा सकता BJP को हराने के लिए A से लेकर Z तक कॉम्बिनेशन तयार करना होगा अगर अखलेश यादा सोचेंगे कि 19% मुसल्मान उनको वोट देता रहेगा और वो इनी वोटों पर राजनीती करेंगे तो ऐसा नहीं हो सकता तो विधान सभा चुनाव को लेकर लगातार OVC भी इस बार चुनावी मैदान में उत्रप्रदेश में नजर आएंगे तो इसको लेकर OVC ने ये बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि बीजेपी को हराने के लिए इस बार A से Z तक का कॉंबिनेशन तयार करना हुगा चलिए जादा जानकारी के साथ लगनों से मारी ब्योरो चीफ रूबी सिद्धी की हुआई सर जुड़ चुकी है रूबी जिस तरह से देखा जाए लगाता विधानस्वा चुनार को लेकर सभी पार्टियां तयार हैं कमर कर चुकी है OVC ने अब एक नए फॉर्मूले की बात की है उन्होंने कहा है कि बीजेपी को हराने के लिए A से Z कॉंबिनेशन तयार करना होगा आखिर ये A से Z कॉंबिनेशन क्या है अब जो भी छोड़े जित्ता तो आले सिकुन हांता होगी है जाती समिक्रण जो भी होगी है उन्हों सभी पिछड़ा वक को शामिल करेंगे बिल्कुल रूबी यहां पर वेसी ने ये भी कहा है कि अकले श्यादावाद करेंगे अगर सोच रहे हैं कि 19% मुसल्मान उनको वोट देता रहेगा और वो इनी वोट पर राजनीती करकर आगे पड़ेंगे और जीत जाएंगे तो ऐसा नहीं होगा अगर साफ दिक रहा है कि उसी जो पार्टी है वो इसी दूबा लगनो आ चुके हैं लेकर उनको प्रत्वाता भी करी थी और इसमें लोने कहा भी का चली रुबी आपका बहुत बहुत शुक्रिया समाम जानकारे के लिए तो विसी ने बीजेपी को हराने के लिए एक नए फॉर्मूले की बात की है उन्होंने कहा है कि ए से जेट तक का फॉर्मूला या कॉम्बिनेशन जो है वो अपनाना होगा अगर बीजेपी को हराना होगा साथी अकलेश यादव के लिए भी उन्होंने बोला है कि 19% मुसल्मानों का वोट उन्हें अगर मिलता रहेगा तो इसी वोट पर अगर वो राज़नीती करने की बात सोच रहे हैं कह रहे हैं तो ऐसा नहीं हो सकता क्यूंकि इस बार मुसलिम वोट मैंक अकलेश यादव को नह गाले के राज़ेपार सत्यपाल मलिक ने घाटी में गैर कश्मीडियों की हो रही हत्या को लेकर बड़ा बयान दिया है आपको बता दें सत्यपाल मलिक ने कहा कि जब वो जमुकश्मी के राज़ेपाल थे तो आतंकी घटनायन नहीं होती थी श्रीनगर के 50 किलोमीटर के द अतंकियों ने फिर से टागेट के लिंक शुरू कर दी है रविवार शाम को भी आतंकियों ने दक्षिन कश्मीर के कुलगाउं में तीन मज़ूरों को गोली मारती थी इन में से दो मज़ूरों की ही मौके पर मौत हो गए जबकि एक मज़ूर बोरी तरह घायर है तीनों मज बलरामपूर में रविवार को तेज धूप के बीच दोपहर में तेज हवाओ के साथ हुई बारिश ने एक बाप फिर से किसानों की कमर तोड़कर रखती है धान की फसल का भारी नुकसान हुआ है ऐसे में गन्ने की फसल गिर चुकी है बारिश के चलते तिलहनी और दलहनी फसलों की बुआई भी प्रभावित होई है ये बता दें बे मौसम की बारिश और तेज हवाओ ने एक पाफिर से अंदाताओं को चुंतित कर दिया है खेत में कटने को तयार धान की फसल गिर चुकी है और कटी धान की फसल भीगने से या तो कीड़े पड़ जाएंगे या पिर जमीन के संपर्प में आने से अंकुरित हो जाएंगे ऐसे में किसानों ने बताया कि धान की फसल गिरने और ठीकने से धान की उपज में 10-15 फीज़ी फसल प्रभावित हो सकती है तो तस्वीरे देख सकते हैं यहाँ पलवरामपुर की जहां पर कल से ही लगतार हो रही बारिश से किसानों के चहरे पर मायूजी है किसान परिशान है क्योंकि जो फसल कटने के लिए अप तयार हो रही थी और तयार हो भी चुकी थी कई फसले तो ऐसे में बारिश की वज़ा से और तेज हवाओ की वज़ा से फसल पूरी तरह से बरबाद हो गई है अजय उससे हमारा धान पूरा गिर गया गन्ना पूरा गिर गया वानी पूरा भर गया सरकार से अब क्या चाहते हैं कि कुछ सहारा दे हम लोग कैसे जिएंगे हर्दोई सदर से विधायक नितन अगरवाल ने बीज़ेपी प्रत्याशी के रूप में विधान सबाव भाध्यक्ष पत के लिए नामानकन दाखिल किया है इसके बाद जिले में उनके समर्थ को में खासा उच्जा देखने को मिला साथी पूर्व अध्यक्ष नगर पालिका राम प्रकास शुकला के आवास पर आतिश बाजी और मिठाई का वित्रण का खुशी भी जताई गई जिसमें मुख्य रूप से टिंकूत रुवेदी, अमेद रुवेदी, रानु सभासत और अमेद बाच्पई समेथ तवाम कारिकरताओं ने बीजेपी का आभार भी व्यक्त किया पूरे जनपत के इतिहास में राजिनतिक समेकरां के श्री नरेश अग्रवाल की राजिनित के बाद नितिन अग्रवाल जी ने इतिहास में वो कदम उठाया है वो निर्णाइभारती जन्तापाड़ी ने लिया है जिसको हर्दोई और उस्त्रप्रदेश याद रखेगा नितिन अग्रवाल जैसा नवजवान जुबा करमत विधायक मंत्री रचके हैं दो बार और आगे उस्त्रप्रदेश विधान सवा के उपाधेक्ष बनने के बाद प्रदेश और देश के कैडर में आज हर्दोई का नाम उचा किया है मानि नितिन अग्रवादी ने जिस प्रकार से राजिनित के नितिन अग्रवाल को बहाया निश्चित रूप से वो अपने पिता के पतितिनों पर चलकर चलकर आगे देश की राजिनित वेजी तरीके से सफल होंगे सुहिल देव भारते समाज पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजबर का फिर से बीज़ेपी के साथ आना लगभग तैम आना जा रहा है बताये जा रहा है कि ओम प्रकाश राजबर की मांगो पर पार्टे विचार करेगी और ये भी चानकारी मिल रही है कि सीटो कुले का दिक्कत नहीं आएगी हाला कि इस मुद्धे पर पूछे जाने पार ओम प्रकाश राजबर ने कहा कि अभी उनका बीज़ेपी के साथ जाने का कोई इरादा नहीं है तो ऐसे में राजबर का फिर से बीज़ेपी के साथ आना लगभग तैम आना जा रहा है हाला कि राजबर इन सभी बातों को इन सभी खबरों को खारिश कर रहे हैं कि अभी ऐसा कोई इरादा नहीं है लेकिन कही न कहीं अंतुरी तोर पर देखा जाए तो ये बात चीज़ ज़रूर चल रही है कि राजबर फिर से बीज़ेपी में शामिल हो सकते हैं और ऐसे में उनकी मांगो कुले का पार्टी विचार भी कर रही है लखनौ से हमारी संबादा ब्योरो चीप रूबी सिद्धिके मायसाद एक बाद फिर से जुड़ चुकी है रूबी माना जा रहा है कि ओम प्रकास राजबा बीजेपी में आ सकते हैं लेकिन वो कही न कहीं सभी बातों को खारिज भी कर रहे हैं आखे सच क्या है छी बादेट अच्प जाने का इरादा भी नहीं है तो कहा जा सखता है पारू लबी जो तत्मीरें हैं वो तिल्कु । रह नहीं उपारी हैं बिल्कुल रुबी और कहा ये जा रहा है कि ओम प्रकास राजभर की जो मांगे होगी उन्पापाटी विचार करेगी कि आखिर क्या कुछ मांगे उन्होंने रखी हैं? बिल्कुल रुबी अगर मान लीजे राजभर बीजेपी को में शामिल हो जाते हैं तो सबसे बड़ा फैक्टर आखिर ऐसा क्या होगा? बिल्कुल राजभर बीजेपी को बात की जा रही है कि इस बड़ा फैक्टर है क्या? इन्होंने साफ अभी कुछ दिन पहले ही कहा है कि इस खिनावी मौतम चल रहा है और अमेज करा कि इसमें सुर्फ देखने को मिलेंगे? तो खुल वजाकी अपनी दपनी राजभर लोनों पर को मिला है क्योंकि बहुत फ्रगर बीजेपी बीजेपी अपनी राजभरे उन молодा है आप डिल्च सब्रॉटक चाल के जो दाज़ना है आपका बहुत बहुत शुक्री है इस तमाम जानकारी के लिए तो ऐसे में कहा ये जा रहा है कि उम प्रकास राजबर बीजेपी में उनका आना लगबग तैम आना जा रहा है हाला कि राजबर की मांगो पर भी पार्टी विचार करेगी ऐसी जानकारी मिल रही है लेकिन जब राजबर से ही इस बारे में जानकारी लेने की कुशिश की गए तो उन्होंने साफ तोर पर कह दिया कि अभी उनका ऐसा कोई इरादा नहीं है दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर पर किसान लगातार पिछले ग्यारा महीनों से धर्दा दे रहे हैं किसानों ने आज रेल रोको आंदोलन का वहान किया है और इस रेल रोको आंदोलन में सेंट किसान मोचा की किसान और उनके समर्थक अपने अपने शहरों में रेल को रोकने का काम करेंगे इस आंदोलन की आखेर इतनी ज़रत की उपड़ गई और जब पिशले 11 महीनों से दिली के अलग-अलग बॉर्डर्स पर किसान पहले से ही आंदोलन कर रहे हैं। इन सब को लेकर राकेश्टिकैट का क्या कुछ कहना हैं आपको सुनाते हैं। इस वक्त मैं गाजीपूर बॉर्डर पर मौजूद हूँ और आज 18 तारीक है। यह तो प्रोग्राम डिस्टिक लेविल पर लोग करते हैं। उनको सब पता रहता है कि हमारे डिस्टिक से कहां से रेल गुजर्री और उहां पर प्रोग्राम इसको करते हैं। चाहिता है। अज तरह किस तरह का प्रोग्राम रहेगा गाजी अबाद के अगर बात कि जया तो कहां किस तरह कि तरह में मोधीनगर हैं। वहाँ पर रहेगा और लोग वठ्टे गर वहां पर ट्रेन आएगी तो प्ल प्रूट दूद कर देखते हैं। जो उसमें यार्तिर होते हैं कि उनको कोई परिशाद नहीं नहीं तो यह नया कॉंसेट भी है और पहले भी ट्रेन रोकी तो उनको यह चीज़े दी गई है और यह च्छे घंटे का रहेगा दस बज़े से सुभई और शाम को चार वज़े तक किस लिए रोका जा रहा है फिलाल भी इससे पहले भी आपने यह रेलों का अंदोलन किया था इससे पहले सड़की भी जाम की गई थी इस बार क्यों है दुबारा इसकी क्यों याद आई यह मंत्री है अजय टैनी कि जो ग्रह राज्य बंत्री है वह 120 वी का मुल्जी में उसने आठ लोग की हत्या करवाई कि उसमें सामील है यह प्लान बनाने में और दस दिन पहले इसने पूरा लिखत पड़त में ब्यान देखो चीज़े बोल ली थी उसका इस्थिवा और उसकी गिरपतारी दो कि जो रहा है अब आगे कि किस तरह की रणडिती आपकी रहेगी लगबग आपको एक साल होने वाला है अगले महीने एक साल हो जाएगा आपको तो उसको लेकर किस तरह की तैयारी आपकी रहेंगी और चुनावी साल भी यह है तो इन तमाम चीजों को किस तरह साथ देखने यह तो पंच्यात होगी पूरे देश भर में मिटिंगे कर रहे हम और जो सरकार क्या क्या कर रही है कि गुसारी चीज़े बताते हैं तीन काले कानून के बारे में बताते हैं सब्सक्राइब नहीं है किसानों का धान अभी जो धान और बाजरा आ रहा है वह आध्यरेट में खरीद हो रही है तो पूरे फसलों की लूट होती है यह सब लोगों को पता चल गया अगर इस पर गारंटी कानून बन जाए तो किसानों की जो लूट होती है वह बचेगी कि आप कभी जाओगे यहां पे हैं करीब अभी दो हजार से ज्यादा ट्रक धान के इस रोड को हरोज निकलते हैं वह कहां जाते हैं वह उसकी मार्किट का है वह किसान का नहीं वह बड़े व्यापार युका है इसके अलावा आगे का रास्त होगा आज आप रेल रोक रहे ह कि यह अभी कुछ तैह नहीं है अभी तो यह दरने यह चलती रहेगी अभी कोई तैने तो पिल्गल देखिये लगबक गैरा महीने का वक्त हो चुका है और आज रेल रोको आंदोलन भी है अब ऐसमें देखने वाली बात यह होगी कि इस तरह कि जब आंदोलन होंगे तो क्या सरकार पर किसी तरह का कोई असर पड़ेगा क्या किसान और सरकार के बीच किसी तरह की कोई बातचीत होगी या फिर बिना बातचीत के इसी तरह से किसान अंदूलन आगे चलता रहेगा गाजियाबास में जितेंदर गोतम, न्यूज वर्ड इंडिया कानपुर में बस्पा महासचेव सतीश मिश्रा ने कहा कि उत्तपरदीश में कानून का राज नहीं रहा यहाँ पर हत्या लूट बलतकार जैसी घटनाएं तेजी से बड़ी है मौजूदा सरकार इन घटनाओं पांकुष लगाने में असपल साबित हो रही है गोरकपुर में हुई कानपुर के युवक की हत्या की मावले में पुलिस ने नौकरी दे का फीरितों का मूबन करने की कोशिश गी उन्होंने कहा कि कोरोना कार्ट नोत्रप्देश ने पूरे विश्वन में पजीहत कराने का काम किया सरकार के विपलता के चलते लाशों को कपन तक नसीब नहीं हो सका सतیष चंडरमिश्रा ने कहा कि बसबस उपली मो मायवति ने कहा है क्योंकि सरकार आई तो बे रोज़गारों को रोजगार देंगी और उनकी पहली प्राप्त मिक्ता ही होगी यह रोजगार देना किसी भी सरकार के लिए इच्छा शक्ति पर निर्फर रहता है मामली को कि हम नौकरी दे देंगे क्या उससे वो वक्ति वापस आ जाएगा और ये तो एक मामला है कितने सेक्ड़ों मामलें से हो रहे हैं जहां पर की रोज हत्याएं हो रहे हैं बलातकार हो रहा दुराचार कानून भस्त है देखे बेरोजगारों के बारे में आपने सुना होगा कि हमारी पार्टी की मुख्या बेहन मायती जीग नौ तारिक को अभी नौक्टूबर को जब उन्होंने अपना वक्तव ये दिया था भाशनों दिया था तो शदांजली देते समय उन्हों जो बात कही थी तो उन्होंने उसमें खास तोर से जो नौजवान बेरोजगार हैं उन्होंने कहा कि हमारी सरकार बनने पर हमारी प्राथिमिक्ता ही होगी कि हम इस बेरोजगारी को दूर करें और ये बेरोजगारी दूर करना कोई समस्या की बात नहीं अगर चाह है अगर आपकी इक्षा है तो आप बेरोजगारी दूर कर सकते हैं जहां जहां पर नोकरियां मिलनी अगर आप उन सब को खतम कर देंगे ठेके में डाल देंगे और उनको ठेकेदारी में दे करके आप स सीटाप mercy के जिर लेहरपूर में कुछ दिनों पहरे चोरो ने चौरी की घठना को अधिया था। सीतापूर फुलिस अधिक्शक के निर्देशों पर छे टीमों का गठन किया गया जिसके बाद फुलिस ने छे आ रोप्यों को गिरपतार कर लिया। पुलिस ने जब आरोपियों से पूश्टाज की तो आरोपियों ने अपना गुना कुबूल कर लिया है। पिलाल पुलिस ने गिरबतार चोरों को अब चेल भेज़ दिया है। पुलिस ने एक घर से पूश्टाज के जाने जाने पूश्टाज के जाने से जो खत्नाव में संपत्ती ले जाई गई थी विज़ लिए तरालिस थाजार दो सो रुपए नगत उच कपड़े बरतन और एक घर से इन्होंने के बांड लिया था यह सब भरामत हुआ है। जो घटना में नोंने मोटरसाइकल प्रिक्ट किया था, दो अदद मोटरसाइकल हैं, दो हेलमेट, तीन तमंचे, पांच कार्थूस, और इस अपरात को तारित करने में जो और उक्रानों से हतोड़ी पेचकस इत्यात, वो सब पुलिस टीम ने बरामत किया, यह महकून स्पलत है, और निशित रूप से, इस कारवाई से, इस प्रकार के परातों को रुखके जाने की प्रविक्त पर एक अंकुछ लगाने मदद बिलेगी, हमारा प्रियास अभी सम्मन में और जारी है, कि इस प्रकार के परातों में जो और लोग संलिपता हैं, उनकी भी परताल करके, पूरे देश में अक्टूबर महिने में मौसम की चाल बिकड़ गई है, उत्तर से लेकर दक्षिन तक केरल करनाटक, तमिलनाडू, दिल्ली, एंसियार, उत्तर प्रदेश, उत्रकान, हिमाचल प्रदेश में कहीं मूसरधा बारिश हो रही है, तो कहीं अचानक बर्थपारी ने जन जीवन पूरी तरह से अस्वियस कर दिया है, ये चार तस्वीरे मैं आपको दिखा रहे हैं, तमिलनाडू, किरला, दिल्ली ओ उत्रकान की जहां पर लगतार दो दिन से हो रही, बारिश की वज़छा से जीवन अस्वियस हो गया है, तमिलनाडू में देख सकते हैं क इस तरह से भारी वारिश के बाद बार जैसे हालात हो गए हैं केरला में भी ऐसे ही तश्वीर सामने आ रही है साथी डिली एंसी आर में भी कल से लगतार हो रही बारिश के वज़ा से कई लाकों में पानी भर गया उत्रा खंड में भी बारिश लगतार हो रही है ऐसे में दो दिनों तक मौसम भाग ने अलर्ट भी जारी किया है चेतावनी भी दी है और तापमान में भी गिरावट देखी जा रही है आपको बता दें कि केरल में श्रनिवार से हो रही बारिश की बचा से बार और भुसकलन से अब तक 26 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है साथ ही पाहड़े इलाकों पे भी इसने सबसे ज्यादा प्रभावित हैं और ऐसे में को टयाम में 11 लोगों की अब तक जान जा चुकी है तो उत्राखन की बात करें तो वहाँ पर लगातार प्रसाशन को अलर्ट रहने के लिए देश दिये गए हैं और आज पूरे उत्राखन में स सबी लोगों को सुरक्षे दिस्तानों पर जाने की सला दी जा रही है और राहत बचाव का लगातार जारी है इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलार कले तना ही आप देखते रहे है नियूस वर्ल इंडिया अजय ली जार।